Welcome to my channel. आज का जो टॉपिक है वो inorganic chemistry का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है chelate effect and its thermodynamic origin. Msc और Bsc के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Msc सेमेस्टर वन में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में ये पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये टॉपिक। यहाँ पे chelate Effect का पहले डेफिनेशन लिखा हुआ है, complexes containing chelate rings are usually more stable than similar complexes containing no ring. यानी चिलेट रिंग वाला जो कॉम्प्लेक्स होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा compare to without chelate ring वाला, अ, कॉम्प्लेक्स। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं chelate Effect क्या होता है। When a bidentate और polydentate ligand coordinated with central metal atom in such a way that it forms a ring, this is known as chelate effect and the phenomenon is known as chelation. बहुत ही इजी है। क्या होता है बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट लिगेंड? सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट लिगेंड होता क्या है। तो वैसा लिगेंड जिसके पास दो डोनर एटम हो, दो डोनर एटम क्या होगा, यानी, अ, इसका बेस्ट एग्जांपल है इथाइल डाइएमीन। इस एग्जांपल में हम लोग देखेंगे कि दो डोनर एटम होगा जो होगा नाइट्रोजन, तो दोनों तरफ से वो मेटल एटम से अटैच रहा है तो उसे बाइडेंटेट लिगेंड कहते हैं। तो जब बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट लिगेंड है, जब सेंट्रल मेटल एटम से इस तरीके से कोऑर्डिनेट करे कि रिंग का फॉर्मेशन हो जाए, तो इस इफेक्ट को हम लोग कहेंगे chelate Effect, और ये जो फेनोमेना है वो कहलाएगा चिलेशन। इसे और अच्छे से समझने के लिए हम लोग एग्जाम्पल का हेल्प लेंगे। तो चलिए देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू chelate Effect क्या होता है, ताकि आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए। यहाँ पे पहले देखिए बाइडेंटेट लिगेंड पहले क्या होता है, पहले हम लोग जान लेते हैं। तो बाइडेंटेट लिगेंड दो तरीके का होता है, एक है इथाइलिन वन टू डाई अमीन का एग्जाम्पल है और एक ऑक्सलेट आयन, यानी ई एन से हम लोग इसको डिनोट करेंगे और इसे ऑक्सलेट आयन को ओ एक्स से। तो यहाँ पे इथाइलिन डाई एमीन का स्ट्रक्चर है। यहाँ पे आप देख रहे हैं नाइट्रोजन है, तो नाइट्रोजन के पास टू इलेक्ट्रॉन होगा और यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन होगा। और ऑक्सलेट आयन कैसे बना है, तो oxalic acid C double O H और सी डबल ओ एच, तो ये ऑक्सैलिक एसिड है। तो जब एच निकल जाता है तो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन इसे दे देता है ऑक्सीजन को, तो यहाँ पे माइनस चार्ज आ जाता है। तो इस तरीके से ऑक्सलेट आयन का फॉर्मेशन होता है। तो जब ये बाइडेंटेट लिगेंड जब ये मेटल एटम से कोऑर्डिनेट करेंगे, किस तरीके से कोऑर्डिनेट करेंगे, अगर यहाँ पे हम लोग कोई मेटल लेते हैं, एम लेते हैं, तो इस तरीके से कोऑर्डिनेट करें, एन एच टू यहाँ पे रहे और एक एन एच टू यहाँ पे रहे और सी एच टू और सी एच टू, इस तरीके से ये एम है यानी सेंट्रल मेटल एटम है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो बाइडेंटेट लिगेंड है इस तरीके से अटैच हुआ है कि एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है, रिंग का फॉर्मेशन कर रहा है। तो इसी इफेक्ट को हम लोग कहेंगे chelate Effect और this phenomenon is known as chelation.
तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं F E H two O four E N two plus, यहाँ पे ई एन दो है, यहाँ पे ई एन थ्री है। तो जब हम लोग इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो सारे में रिंग का फॉर्मेशन होगा, यानी सारा जो कंपाउंड है ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड वो chelate Effect शो करेगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं when E N molecule, E N क्या हो गया यहाँ पे, यहाँ पे हो गया इथाइलिन डाइएमीन यानी bidentate ligand is allowed to react with hydrated complex ion, it replaces two water molecule from it since it is a bidentate ligand. यानी इसी चीज़ को हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल देख रहे हैं, ये हाइड्रेटेड कॉम्प्लेक्स है। तो जब वाटर मॉलिक्यूल डिस्प्लेस होता है ई एन मॉलिक्यूल से, तो यहाँ पे सिक्स वाटर मॉलिक्यूल है। तो जब ई एन मॉलिक्यूल से हम लोग डिस्प्लेस किए तो चार, चार वाटर मॉलिक्यूल बचेगा और यहाँ पे टू प्लस और टू एच टू ओ निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ छः था और यहाँ चार है, तो then two molecule H two O का निकल जाएगा। तो इस तरीके को हम लोग कहते हैं बाइडेंटेट लिगेंड का chelate Effect. यहाँ पे this process increases the number of particle in the system and hence its disorder and entropy thus M H two O four E N two plus is more stable than M H two O का होल सिक्स टू प्लस। यानी वैसा कंपाउंड जिसमें chelate Effect शो नहीं कर रहा है, यानी इथाइलिन डाइएमीन नहीं अटैच्ड है, वो कंपाउंड लेस स्टेबल होगा और ये जो होगा कंपाउंड वो मोर स्टेबल होगा। इस प्रोसेस में क्या होता है, नंबर ऑफ पार्टिकल जो होते हैं वो इंक्रीज कर जाते हैं सिस्टम में, जिसके कारण डिसऑर्डर एंड इंट्रोपी दोनों इंक्रीज कर जाता है। तो यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं चिलेट के। फर्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक है चिलेट का वो कहता है chelate are more stable than complex containing monodentate ligand. This is because when chelation occurs entropy of the system increases and the process is more favourable. इसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है जो हमने अभी यहाँ पे देखा। मोनोडेंटेट लिगेंड में क्या होता है, जो लिगेंड होता है वो बस एक ही तरी-, एक ही साइड से अटैच होता है सेंट्रल मेटल एटम से। But in case of bidentate और पॉलीडेंटेट लिगेंड उसमें क्या होता है, वो दोनों, दो डोनर एटम होने के कारण वो दोनों साइड से अटैच होते हैं सेंट्रल मेटल एटम से, जिनके कारण इंट्रोपी उस सिस्टम का इंक्रीज हो जाएगा और वो कॉम्प्लेक्स जो है वो मोर स्टेबल हो जाएगा। सेकेंड जो कैरेक्टरिस्टिक है वो कहता है ligands with large group form unstable rings than the ligands with smaller group due to steric hindrance. कह रहा है कि वैसा लिगेंड जिसके पास ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप रहेगा वो अनस्टेबल रिंग का फॉर्मेशन करेगा as compare to the ligand जिसके पास स्मॉलर ग्रुप रहे ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस, क्योंकि अगर ज़्यादा ग्रुप रहेगा अटैच्ड उस लिगेंड से तो वो स्टेरिक हिंड्रेंस शो करने लगेगा। थर्ड जो कैरेक्टरिस्टिक है वो कह रहा है chelate ligands which do not contain saturated groups, यानी सैचुरेटेड ग्रुप मीन्स क्या हो गया, single bond, form five member ring while chelating ligands containing unsaturated group यानी double bond form six member ring.
बहुत ही सिंपल है, यानी वैसा चिलेट लिगेंड जिसके पास सैचुरेटेड ग्रुप यानी सिंगल बॉन्ड का ग्रुप उसमें अटैच हो तो वो फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन करेगा, और जिसके पास डबल बॉन्ड हो यानी अनसैचुरेटेड ग्रुप प्रेजेंट हो वो जो है सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन करेगा। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट है यूजेज ऑफ चिलेट्स। चिलेट्स का कहाँ कहाँ यूज होता है, तो फर्स्ट जो यूज है वो कह रहा है in the softening of hard water. Hard water की सॉफ्टनिंग में हम लोग चिलेट का यूज करते हैं। सेकंड जो है in the detection of some metal in qualitative analysis. Qualitative analysis में भी चिलेट का यूज होता है। थर्ड जो है फूड प्रिजर्वेशन, फूड प्रिजर्व के लिए भी चिलेट का यूज होता है। फोर्थ जो है estimation of nickel plus two, magnesium plus two and copper plus two ions quantitative analysis. यहाँ पे क्वांटिटिव एनालिसिस है, तो हम लोग इस तरीके का जो भी मेटल आयन रहेगा उसके भी क्वांटिटिव एनालिसिस में यूज करते हैं चिलेट का। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं thermodynamic origin of chelate effect. तो यहाँ पे हमने थर्मोडायनेमिक ओरिजिन में ये नहीं बताया है कि कौन से साइंटिस्ट ने इनको खोजा था, हम यहाँ पे सिर्फ थर्मोडायनेमिक ओरिजिन देखेंगे। Then the chelate effect resulting in the enhanced affinity of chelate ligands result in the larger value of overall formation constant for the chelate complexes than their monodentate counterpart. बहुत ही सिंपल है। थर्मोडायनेमिक ओरिजिन में हम लोग देखते हैं जब chelate Effect शो करता है तो चिलेट लिगेंड का जो एफिनिटी है यानी काम करने का जो क्षमता है वो इंक्रीज कर जाता है, और इसके रिजल्ट में क्या होता है, जो ओवरऑल फॉर्मेशन कांस्टेंट जो होता है उसका वैल्यू इंक्रीज कर जाता है due to chelate effect for the chelate complexes than their monodentate counterpart. यानी वैसा कॉम्प्लेक्स जिसके पास मोनोडेंटेट लिगेंड अटैच्ड हो उसके कंपेयर में जो चिलेट कॉम्प्लेक्सेस हैं उनका ओवरऑल फॉर्मेशन कांस्टेंट का जो वैल्यू है वो ज़्यादा होगा, क्योंकि हम लोग थर्मोडायनेमिक एस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। यहाँ पे एक एग्जांपल लिए हैं हम लोग चिलेट कॉम्प्लेक्स का। तो यहाँ पे देख रहे हैं platinum C L two E N two यानी इथाइलिन डाइएमीन है। तो यहाँ पे प्लैटिनम जो है वो सेंट्रल मेटल एटम है और सेंट्रल मेटल एटम से एन एच टू अटैच्ड है, यानी यहाँ पे जो नाइट्रोजन के जो, अ, इलेक्ट्रॉन थे वो अटैच्ड हैं सेंट्रल मेटल एटम से, और दो क्लोरीन यहाँ पे है। तो ये जो है रिंग लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर रहा है, इसे ही हम लोग chelate Effect कहेंगे। तो एग्जामिनेशन में शॉर्ट नोट्स में पूछ लिए जाते हैं, तो अगर आप इतना भी लिख देते हैं तो बहुत है। तो आज का जो टॉपिक है वो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.